Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video of Capital Smart City. This video is about the Harmony Park apartment जिसका साइज़ बनता है फाइव Marla APARTMENT। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है वो इस APARTMENT की तीन दो तीन बातें हैं। जो लास्ट बात इंपॉर्टेंट बात है वो मैं एंड पे एक्सप्लेन कर दूंगा। नंबर वन के इसकी प्राइजेस क्या हैं, ओवरऑल जो आ, इसकी बुकिंग प्राइस है, ओवरऑल इसकी डिटेल्स। नंबर टू के उसका लेआउट प्लान, और लेआउट प्लान में सबसे जो तीसरा सवाल आता है इंपॉर्टेंट लेआउट प्लान को ही लेके कि क्या उस लेआउट प्लान में कोई ऑल्ट्रेशन पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल। यानी कि जो 856 स्क्वायर फीट का APARTMENT का एरिया गिवन है उसमें कोई चेंजेस पॉसिबल हैं। यानी कि जैसे बात की जाए तो स्पेस की, तो 856 स्क्वायर फीट स्पेस है, दो मास्टर बेडरूम है, एक किड्स बेडरूम है, एक किचन, एक टीवी लाउंज और एक वॉशरूम। तो किसी भी APARTMENT में लेट्स से 856 स्क्वायर फीट का, साढ़े आठ सौ स्क्वायर फीट का APARTMENT हो और एक वॉशरूम हो, तो उसके हवाले से लोगों का सवाल होते हैं कि क्या उसमें कोई हम अल्ट्रेशन कर सकते हैं, बाद में कोई चेंजेस कर सकते हैं या नहीं। तो सबसे पहले बात करते हैं प्राइस की। अगर हार्मनी पार्क फाइव Marla APARTMENT की बात करें प्राइसेस की ओवरऑल, तो ओवरऑल जो प्रिंसिपल प्राइस है वो बनती है thirty six lakh ten thousand rupees, छत्तीस लाख दस हज़ार प्राइस है। और इस प्राइस में जो पेमेंट प्लान है आपका वो है चार साल का। तो चार साल के पेमेंट प्लान में जो आपको सबसे ज़्यादा फिजिबल चीज़ मिलती है कि एक चीज़ जो आज की डेट में आप कंस्ट्रक्शन की अगर बात करें तो तकरीबन तीन हज़ार से पैंतीस सौ पर स्क्वायर फीट एरिया है कंस्ट्रक्शन का कैश पे। यानी कि अगर आपके पास प्लॉट है और आप उस पर घर बनाना चाहते हैं तो उस पर तीन हज़ार से पैंतीस सौ पर स्क्वायर फीट कॉस्ट आती है। बिल्डर को आप देते हैं, जैसे मैं खुद बिल्डर हूँ तो मुझे पता है कि मैंने थर्टी थ्री थाउजेंड से थर्टी फाइव हंड्रेड के दरमियान चार्ज करना है डिपेंडिंग ऑन द एरिया, और उसके बाद मैंने उसकी ओवरऑल कॉस्ट चार्ज करनी है कैश पे अगर मैं आज बना के देता हूँ। सबसे पहले कॉस्ट की बात की जाए तो इसका बनता है एरिया 856 स्क्वायर फीट, और इस पूरे एरिया को अगर आप डिवाइड करें छत्तीस लाख दस हज़ार रुपये से, छत्तीस लाख दस हज़ार को डिवाइड करें 856 स्क्वायर फीट से, तो आपके पास जो कॉस्ट आती है वो आती है बयालीस सौ दस रुपये पर स्क्वायर फीट। बयालीस सौ दस रुपये का मतलब है कि आपने एक चीज़ खरीदी जिसमें ज़मीनी कॉस्ट भी शामिल है, जिसमें कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट भी शामिल है, जिसमें इनिशियल जो बेसिक फर्निशिंग है वो भी शामिल है, और वो आपको मिल रही है forty two hundred rupees पर स्क्वायर फीट में। तो इसमें और आपको मिल रहा है चार साल का प्लान, यानी पेमेंट प्लान आपका चार साल का, तो आपको जो चीज़ कैश पे लेनी चाहिए, कैश पे मिल रही है तकरीबन पैंतीस सौ पर स्क्वायर फीट की, वो मिल रही है आपको बयालीस सौ पर स्क्वायर फीट चार साल के प्लान में। तो इसमें इस लिहाज से तो बहुत अच्छी बात है, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं है कि इससे ज़्यादा सस्ता ऑप्शन Capital Smart City में ऑफर नहीं हो सकता था। तो ये सबसे ज़्यादा लीस्ट जो ऑप्शन है सस्ता वो ऑप्शन है। नंबर टू के इसका लेआउट प्लान। अब यहाँ पे बात आती है कि इसका लेआउट प्लान जो है वो काफ़ी ज़्यादा कॉमन, यानी कि बड़ा सिंपल सा लेआउट प्लान है, उसमें कुछ ज़्यादा आप कह लें कि स्टेट ऑफ द आर्ट चीज़ें नहीं नज़र आती। बड़ा सिंपल सा लेआउट प्लान है कि तीन बेडरूम्स हैं और एक वॉशरूम, वो क्वार्टर टाइप लुक आती है, जैसे गवर्नमेंट सर्वेंट के क्वार्टर्स होते हैं ना, वैसी लुक आती है। तो इसमें ऑल्ट्रेशन पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल? देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल जो प्रिंसिपल चीज़ है वो ये कि 856 स्क्वायर फीट एरिया जब आप बाय करते हैं चार साल के प्लान पे, तो अल्टीमेटली आप उसके ओनर बन जाते हैं उस पूरे 856 स्क्वायर फीट एरिया के। अब आपके पास ये ऑप्शन है आप उसको जैसे चाहें ऑल्टर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप शहरों में कहीं भी ऑफिस को रेंट पे लेते हैं तो ऑफिस रेंट लेने के बाद आप उसको अपने इंटीरियर के हिसाब से उसको डिज़ाइन करते हैं, उसमें चेंजेस करते हैं। लेट्स एक दीवार यहाँ पे अच्छी नहीं लग रही, इसको दीवार को मूव कर दिया, वहाँ पे ग्लास कर दिया, कुछ और चेंज कर दिए, तो आपके पास पूरा ऑप्शन होता है जब आप रेंट पे लेते हैं। तो ये चीज़ आप खरीद रहे हैं, आप इसके ओनर हैं, तो आप इसके ओनर हैं तो आप इसमें ऑल्ट्रेशन डेफिनेटली कर सकते हैं। जैसे दो मास्टर बेडरूम है, एक के साथ अटैच बाथ है, एक के साथ नहीं है, तो जो अटैच बाथ वाला है वो उसको आप बेशक वैसे यूज़ कर लें, स्टोर रूम बना लें, कुछ भी कर लें। जो दूसरा किड्स बेडरूम है उसमें आप ऑल्ट्रेशन करके उसमें खुद अपनी मर्जी से आप बाथरूम बना सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। Well viewers, this was it from today. अगर आपको smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो या आपकी कोई और क्यूरी हो, किसी और टॉपिक के हवाले से वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।